नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, मैं हूं Manish Kushwaha. दोस्तों अभी हम लोग Gorakhpur उत्तर प्रदेश में हैं। दोस्तों अभी हम लोग एक फार्म पे विजिट करने आए थे, एक फार्मर से मिलने आए हुए थे। देख सकते हैं पीछे bakri फार्म है। तो संयोग से पता चला कि यहाँ सुधीर सर भी आए हुए हैं और सुधीर सर का यहाँ ट्रेनिंग प्रोग्राम वगैरह भी चलता है, तो उस संबंध में भी बातचीत करेंगे। और आज मुख्य सवाल ये होगा कि जैसे कि आप देख पा रहे हैं काफी शानदार bakri फार्म बनाया गया है, तो किसान भाई अपना bakri फार्म का सेट किस तरह से निर्माण करे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह लगभग सौ बकरियों का फार्म है, इसको भी हम आप लोग को दिखाएंगे। तो चलिए सुधीर सर से बातचीत करते हैं विशेष। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार मनीष, और सब ठीक ठाक?
जी सब अच्छा है सर। यहाँ कैसे कैसे आना हुआ?
यहाँ तो चूँकि लगभग हर एक मंथ यहाँ हम आ जाते हैं और जैसा कि पुराने भी वो लोग जान रहे हैं कि यूट्यूब के माध्यम से लोगों में जागरूकता फैलाते हैं और अपना कुछ पेड कोर्सेज भी चलाते हैं।
जी। जी। जी।
तो जागरूकता अभियान के तहत ये मेरा एक कैंप है Gorakhpur में भी,
अच्छा अच्छा, Gorakhpur में हाल फिलहाल में शुरू किया है क्या सर?
लगभग साल भर से।
अच्छा अच्छा।
और यहाँ पर जो जो लोग भी आते हैं तो यहाँ पर पेड कोर्सेज संचालित किए जाते हैं, यानी कि जो भी आएंगे उन्हें कुछ न कुछ राशि खर्च करना होता है, ठीक है।
जी।
उसी के तहत हम यहाँ आते रहते हैं।
अच्छा अच्छा सर, तो आप तो रेगुलर आते रहते हैं, आसपास के किसान आपसे मिलते भी होंगे। काफ़ी लोगों का ये सवाल रहता होगा कि जैसा कि शेड हम कैसे बनाएं, उसका दिशा क्या हो, या फिर जब बनाए तो वहाँ पर कैसे ख्याल रखा जाए, सूखा सेट होना चाहिए, अगर नीचे में क्या बिछाए, बहुत सारे लोग बालू रखते हैं, मिट्टी रखते हैं, तो शेड के बारे में मुख्य रूप से आज हमारा सवाल होगा।
आप मनीष जी बहुत सही क्वेश्चन पूछे। अधिकांश बकरी पालक लोग सेट के बारे में मैसेज भी हमारे पास भी करते हैं, कमेंट बॉक्स में भी रखते हैं, और उनका सबसे पहला क्वेश्चन क्वेश्चन ये रहता है कि कितना बकरी के लिए कितना जगह होना चाहिए। सबसे मेन क्वेश्चन उनका ये रहता है। फिर लेकिन हम पूरा जब भी बताते हैं, जो कि देखिए आपका मीडिया है, आप भी लोगों को जागरूक कर रहे हैं, तो कोशिश किया जाए कि थोड़ा डिटेल में नॉलेज दिया जाए, शॉर्टकट में नहीं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। किसान भाइयों, अगर आप जानकारी वाकई में चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक देखें। दो चार वीडियो आधा अधूरा देखिएगा, कहीं से जानकारी नहीं मिल पाएगा। एक वीडियो अंत तक देखें, पूरी जानकारी मिलेगी।
सही बात है। तो देखिए, बकरी का घर बनाते समय संक्षेप पर पहले बता रहे हैं, उसके बाद एक टॉपिक पर लेकर चलेंगे। मेन मेन किस किस टॉपिक पर ध्यान देना है। पर्याप्त जगह, फिर फर्श पर नमी ना हो, आपके फार्म में अमोनिया गैस का भराव ना हो, ठीक है।
जी। जी। वही ना, जो फार्म के अंदर जाते लगता है कि एकदम नाक सुन हो गया।
गैस, हाँ हाँ, अभी बता रहे हैं, फिर डिटेल में चलेंगे। अमोनिया नमी हो गया, नमी से दूर दूर रहे, यानी कि आपके फार्म में नमी कम से कम रहे। कोशिश कीजिए कि दम में न रहे, हालांकि बिल्कुल एकदम न नहीं हो पाता है, अमोनिया न रहे, सही स्पेस रहे, फिर डायरेक्शन ऐसा बनाए कि जो कि हमारे बकरी के लिए ज़्यादा उपयुक्त रहे।
जी जी बिल्कुल। जी। जी।
तो ये सब बात पर चर्चा करें तो आइए सबसे पहले हम बताते हैं जगह के बारे में कि जगह आपके बकरी के सेट के अंदर कितना होना चाहिए।
जी।
तो ये जगह डिपेंड करता है जो बकरी पालक हमारे बंधु हैं, जो bakri palan करने जा रहे हैं, वो bakri palan स्टॉल फीड पर करना चाहते हैं कि चरा कर करना चाहते हैं।
जी। जी जी।
यदि चरा कर करना चाहेंगे तो कम स्पेस में भी bakri palan हो जाएगा, और लेकिन स्टॉल फीड पर पालन करना चाहेंगे तो यहाँ हम कुछ स्पेस बता देते हैं, कम से कम उतना ज़रूर दें, उससे ज़्यादा दे दीजिएगा तो और अच्छा बात।
हाँ। अच्छा अच्छा जी। अच्छा
क्योंकि देखिए होता क्या है ना कि यदि कम स्पेस में ज़्यादा बकरी को आप डाल देते हैं स्टॉल फीड के तहत, तो बकरी को घूमने फिरने के लिए स्पेस नहीं मिल पाता है।
जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल, जो चराई पर जाती है तो लगभग तीन चार घंटे घूम के आ ही जाती है।
आज जो चरने जाती है तो वो तो आराम से घूम फिर लेती है, तो उसका फिजिकल एक्सरसाइज होते रहता है जो घूमने जा रहा है, तो उसमें तो खास कोई समस्या नहीं आ पाता है।
जी। जी।
लेकिन जो स्टॉल फीड पर डाल दीजिएगा और जगह कम दीजिएगा तो वो घूम फिर नहीं पाएगा, फिजिकल एक्सरसाइज नहीं हो पाएगा, तो गैस की समस्या, भूख कम लगने की समस्या, कब्ज की समस्या, ये सब आना शुरू हो जाएगा।
जी। जी। बिल्कुल। अच्छा अच्छा।
तो इस जाहिर सी बात है, जब खाना अच्छा से नहीं खाएगा या खाएगी बकरी तो अच्छा ग्रोथ आपको नहीं मिलेगा।
जी। जी जी।
सब कुछ तो खाना पर ही डिपेंड है, तो अच्छा ग्रोथ नहीं मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए सफिशिएंट जगह देना जरूरी है। और भी जगह ज़्यादा देने के लिए हम लोग क्यों बोलते हैं, बकरी का स्वभाव होता है बार बार तो पेशाब करते रहना, हर एक पंद्रह मिनट आधा घंटा पर पेशाब करते रहते हैं। यदि कम जगह में ज़्यादा बकरी को रख दीजिएगा तो पूरा फर्श गीला हो जाएगा, फिर बकरी कहाँ बैठेगी, बैठने के लिए उसको जगह नहीं रहेगा और बकरी तनाव में आ जाएगी।
जी। इसके लिए बहुत लोग बांस का चचरी बिछा देते हैं।
हाँ, उसका ऑप्शन है, लेकिन बांस का चित्र ठीक है, ऑप्शन है, पेशाब नीचे चला आएगा।
जी।
लेकिन यदि कम जगह में आप ज़्यादा बकरी को डाल दीजिएगा तो बकरी तो सांस लेगी ऑक्सीजन गैस और छोड़ेगी कार्बन डाइऑक्साइड गैस।
जी। जी।
तो हॉल के अंदर यदि बकरी है, रात में सोने के लिए हॉल में जाएगी तो ऑक्सीजन का लेवल डाउन हो जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का लेवल हाई हो जाएगा।
जी। जी।
तो जाहिर सी बात है, जब जितना ऑक्सीजन मिलना चाहिए उतना ऑक्सीजन उसको मिलेगा नहीं, तो फिर उसका हेल्थ डाउन होने लगेगा।
बिल्कुल। अच्छा अच्छा।
इसका जीता जागता एग्जाम्पल बताने जा रहे हैं। कभी कभी शादी ब्याह या किसी फंक्शन में आप देखिएगा या ध्यान दिए होंगे, एक हॉल के अंदर जब आवश्यकता से ज़्यादा व्यक्ति हो जाते हैं तो घुटन महसूस होने लगता है।
बिल्कुल, उम्र पूरा बढ़ जाता है। जी।
सही बात है कि नहीं है? तो हम लोग बाहर भाग जाते हैं, हाथ में कोल्ड ड्रिंक लिया, पानी गिलास लिया, कोई ना कोई बहाना, चल भैया बाहर चलते हैं, चल जाते हैं ना।
जी। बिल्कुल।
बकरी क्या करेगी? किसान लोग तो फार्म में ताला मार देते हैं बाहर से, या गेट बंद की चोरी ना हो जाए।
कि ताकि चोरी वगैरह ना हो।
हाँ, तो ये देखने को छोटा चीज़ है, लेकिन डेली उसको इसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा रहेगा, ऑक्सीजन कम रहेगा, तो धीरे धीरे उसके ऊपर बैड इफेक्ट, खराब असर पड़ना शुरू हो जाता है। तो बिल्कुल आप ही को जितना ऑक्सीजन चाहिए नहीं मिलेगा तो उस पर असर करेगा ना, तो असर यहाँ पर आ जाता है।
ये ग्रोथ पर भी असर करेगा। जी जी।
तीसरा ओरिजिन क्या है, बकरी के पेशाब में अमोनिया गैस होता है।
जी।
यदि कम जगह में ज़्यादा बकरी डालिएगा तो कम स्पेस में अमोनिया गैस पूरा भर जाएगा और अमोनिया गैस जहरीला होता है।
जी।
अमोनिया गैस जहरीला होता है। डेली यदि हल्का सा किसी को जहर दिया जाए तो क्या वो स्वस्थ रह पाएगा?
बिल्कुल, वो स्वेट पॉइजन का काम कर रहा है।
हाँ, और आपकी बकरी धीरे धीरे बीमार पड़ने लगेगी। डॉक्टर को बोल जा रहे हैं, दवा ले रहे हैं, दवा दे रहे हैं, तो एक तरफ दवाई और दूसरा तरफ जहर खिलाई आप काम कर रहे हैं, तो क्या दवा काम करेगा?
कभी नहीं।
कभी नहीं। तो अधिकांश फार्म को हम इस तरह बंद होते हुए देखे कि सर कितना दवाई दिए काम नहीं किया, कहाँ से काम किया? आप तो दवाई तो दिए लेकिन मेन लेकिन मेन कारण तो आप दूर नहीं किए।
साथ में जहर भी खिला दिए,
तो ये सब समस्या ना आए आपके पास, इसलिए एक जो जगह होता है, मेन स्पेस होता है, वो दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी।
तो वो स्पेस के बारे में बता देते हैं। ऐसे चरने वाले में कम रहेगा तो चलेगा, ठीक है, उसका एक्सरसाइज हो रहा है, दिन भर बाहर रह रही है, हर रात में ना हॉल में रहेंगी, ठीक।
जी। जी सर।
लेकिन फिर भी जो बता रहे हैं चरने वाली पर भी तो जगह दीजिएगा तो अच्छा रहेगा, क्योंकि हो सकता है बारिश के दिन में चरने ना जाए, ठंड के मौसम में चरने ना जाए, तो हम शुरू में घर अच्छा क्यों ना बना लें, तो देखिए, तो घर जब भी बनाइए तो एक स्टैंडर्ड घर होता है, उसको बनाना चाहिए तीन पार्ट में, हॉल, बरामदा और आंगन।
नहीं अच्छा बनाएंगे क्योंकि अच्छा अच्छा। जी।
यदि बकरी को सपोज कीजिए ठंड लग रहा है, हॉल के अंदर भाग जाएगी, अपने से चली जाएगी। उसको हॉल के अंदर गर्मी लग रहा है, बाहर चली जाएगी। यदि आंगन में गर्मी लग रहा है और हॉल के अंदर भी गर्मी है, बरामदा में बैठ जाएगी।
जी।
यानी कि बकरी घर जब आपको बनाना है तो तीन पार्ट में उसको बांटिए, हॉल, बरामदा और आंगन। आंगन हो गया खेलने कूदने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए।
काम के बाहर।
हाँ, जैसे आप लोग आज भी देखते होंगे अफसर लोग का बंगला होता है, बड़ा सा बाहर एक स्पेस होता है। क्यों होता है कि भाई आप उसमें एक्सरसाइज कीजिए, दौड़िए धूपिए।
जी।
ये सब अंग्रेज का कल्चर है, अंग्रेज के समय लोग का बंगला होता था, क्योंकि अंग्रेज को डर रहता था कि बाहर निकले तो कुछ अनहोनी ना हो, जैसे घर में लोग एक्सरसाइज करता था सुबह शाम।
जी। जी।
तो एक्सरसाइज करने के लिए जगह भी होना चाहिए, तो इसलिए आंगन या धूप सेकने के लिए आंगन। तो हॉल के अंदर एक बकरी के लिए कम से कम तीस स्क्वायर फीट देना चाहिए। हम कम से कम सब यूज कर रहे हैं, ज़्यादा देना आपकी मर्जी, दे सकते हैं, लेकिन उससे कम ना दीजिए।
जी।
मेरा अनुभव सारा देने पर समस्या आता है, ठीक है।
जी।
बरामदा में एक बकरी पर पंद्रह स्क्वायर फीट दे दीजिए।
जी।
और बाहर जो आंगन हुआ वहाँ लगभग कम से कम पचास स्क्वायर फीट स्पेस दे दीजिए एक बकरी पर।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, तो इस तरह से जोड़ा जाए तो एक बकरी के लिए हॉल के अंदर तीस, बरामदा में पंद्रह, कितना हो गया पैंतालीस, बाहर में पचास, यानी कि लगभग पंचानवे, सौ मान लीजिए, सौ स्क्वायर फीट।
जी। जी।
तो ऐसा कीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
अच्छा।
अब एक बकरी के लिए उतना, तो बीस बकरी के लिए कितना लगेगा आप जोड़ लीजिए।
जी।
एक बकरी पर सौ स्क्वायर फीट, तो बीस बकरी के लिए बीस इंटू सौ कितना हो रहा है, दो हज़ार हो रहा है ना, दो हज़ार स्क्वायर फीट। तो इस तरह से आप स्पेस देते हैं तो बकरी आपकी अमोनिया फ्री भी रहेगी और एक जगह पेशाब भींगा तो दूसरा जगह जाकर बैठ जाएगी और एक्सरसाइज करने का भी उसको स्पेस मिल जाएगा।
जी।
तो स्पेस का ख्याल इस रूप में रखिएगा, मेरा अपना व्यक्तिगत विचार है।
जी। ये रहा स्पेस का बात।
स्पेस के बाद आगे बताते हैं डायरेक्शन। हर एक चीज़ का अपना अपना महत्व है।
जी।
समझ गए? हालांकि वीडियो थोड़ा लंबा होगा, आपको अच्छा लग रहा हो तो पेशेंस रखिए, और, और अच्छा लग रहा हो तो थोड़ा सा नया जो बकरी पालन शुरू करने जा रहे हैं उनके पास शेयर कर दीजिए, ताकि हमारा जो मेन उद्देश्य है कि नए बकरी पालक को जागरूक किया जाए, इसमें आप भी सहभागी बने।
जी बिल्कुल,
क्योंकि यदि आपके शेयर करने से उनको बेनिफिट हो जाए तो हमको नहीं लगता है कि शेयर नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल। और ज्ञान जहाँ से मिल रहा हो उसी को गुरु समझिए। तो आप सुधीर सर हमारे गुरु हैं, तो इनके लिए एक लाइक भी जरूर कीजिए।
ठीक है, ठीक ठीक, वो तो उनकी इच्छा है। और देखिए ये हो गया स्पेस की बात।
जी।
अब डायरेक्शन की बात किया जाए, डायरेक्शन हम लोग अच्छा बकरी घर में जो हम लोग बताते हैं पूर्वी पश्चिम रखना चाहिए।
जी।
इसका ये बहुत बड़ा वैज्ञानिक कारण है।
अच्छा
पूर्वी पश्चिम रखने से होता क्या है
जी।
कि हम, हम लोग जहाँ पर भी बैठे हुए हैं, बिहार कह लीजिए या झारखंड कह लीजिए, अभी यूपी में हम लोग Gorakhpur बैठे हुए हैं, ये तो मेरा घर ट्रेनिंग सेंटर ही है।
जी।
तो आप यहाँ का नंबर संजय, यहाँ के आयोजक संजय जी हैं, थोड़ा नंबर आप दे दीजिएगा, व्हाट्सअप नंबर, जिनको पेड कोर्सेज करना होगा आप व्हाट्सअप से संपर्क कर लीजिएगा। यहाँ के आयोजक संजय जी हैं। हम कहाँ पर थे अभी?
अ, पूरब।
डायरेक्शन, डायरेक्शन पर। तो पूर्वी पश्चिम जब डायरेक्शन आप देते हैं तो पछिया हवा लगभग साल भर में पाँच महीना चलता है, और पछिया हवा खतरनाक होता है हर एक जीव जंतु के लिए, चाहे इंसान रहे या जानवर रहे।
जी बिल्कुल। सभी।
गर्मी में लू रहता है, लू मारेगा तो बीमार, और ठंडा में शीतलहर।
जी।
इसीलिए कोशिश रहता है कि अपने बकरियों को पछिया हवा से डायरेक्ट झोंका से बचाया जाए। डायरेक्ट झोंका से बचाइए तो पश्चिम साइड में खड़ा दीवार खड़ा कर दीजिए, ठीक है, हवा आएगा, उत्तर से आएगा, दक्षिण से आएगा, लेकिन कुछ तो उसका झटका कम लगेगा ना।
जी। जी। हम्म।
तो इसलिए लंबाई करते हैं ऐसे पूर्व पश्चिम, सिर्फ हवा से बचाने के लिए ही नहीं,
लंबाई पूर्व से पश्चिम, आप ध्यान रखिए, पूरब में एक दीवार होना चाहिए, पश्चिम में एक दीवार।
हाँ, लेकिन सिर्फ पछिया हवा से बचाने के लिए ही नहीं, इसका एक और बड़ा कारण है, उस पर ध्यान दें लोग।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, अभी जैसे थोड़ा देर पहले हम बताए थे कि फार्म को अमोनिया फ्री होना चाहिए, तो अमोनिया का जो वजन होता है ना, वो वायुमंडलीय हवा से ज़्यादा होता है, वो नीचे की ओर बैठ जाता है।
अच्छा अच्छा, नीचे की तरफ।
यदि किसी कारणवश से हवा बिल्कुल नहीं चल रहा है और लेयर पूरा मोटा बना हुआ है, तेज हवा का झोंका आएगा तभी वो बाहर निकलेगा।
जी।
ओके, हवा बिल्कुल जैसा भी रुका हुआ है या कभी कभी ऐसा भी पत्ता भी नहीं हिल रहा है, तो गैस तो भर जाएगा आपके यहाँ, भर जाएगा ना।
पूरा एकदम नीचे बैठ,
एक एग्जाम्पल और देना चाहेंगे, रुई जब छोटा छोटा पार्ट होता है, फूंक मारी हल्का हवा से तो वो उड़ जाता है, लेकिन वही रुई का आप एक पर एक लेयर बना देते हैं तो हल्का हवा से वो नहीं उड़ता है। सही बात है। फिर उसी रुई को अलग अलग कर दीजिए, हल्का हवा से उड़ जाता है ना, यानी कि लेयर को तोड़िएगा तो हल्का हवा से भी निकल जाएगा।
हाँ।
तो आपको एक जानकारी दे दूं, जब अमोनिया लेयर बना देता है तो सूरज के रोशनी में प्रकृति ने वो शक्ति दी है, प्राकृतिक शक्ति है कि अमोनिया के लेयर को तोड़ देता है, अमोनिया के लेयर को वो तोड़ देता है। हाँ, तो जब सूरज का रोशनी आएगा तो अमोनिया का लेयर टूट जाएगा, हल्का हवा भी आएगा तो अमोनिया का गैस बाहर निकल जाएगा। इस कारण से हमारे फार्म के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा धूप आना भी जरूरी है। धूप आएगा तो अमोनिया का लेयर टूटेगा, अमोनिया बाहर निकलेगा। साथ ही साथ हमारे फार्म के अंदर जो बकरी पेशाब की हुई रहेगी, नमी रहेगा, उसको भी वो धूप सुखाएगा, दोनों साथ में होगा।
दोनों साथ में।
और धूप से ही बैक्टीरिया वायरस मरता है, यानी कि धूप आना हमारे फार्म के अंदर नितांत जरूरी है। और दूसरा चीज़ सभी व्यूअर को पता होगा कि धूप सबसे ज़्यादा हम लोग को जरूरी महसूस होता है ठंड के मौसम में, होता है ना। तो खिड़की रखने के लिए हम तो चाहेंगे हमारे फार्म में ज़्यादा से ज़्यादा धूप आए, तो ज़्यादा से ज़्यादा खिड़की खोलें। एक चीज़ और जान लीजिए, हमारा पृथ्वी का जो भौगोलिक गति है उसके वजह से हम उतना ज्योग्राफी में डीप नहीं जाएंगे, लेकिन बता रहे हैं ठंड के मौसम में यदि आपका खिड़की दक्षिण साइड में है तभी धूप आएगा।
जी। हाँ। हाँ। हाँ बिल्कुल, क्योंकि उतरा
उतना हम भौगोलिक चीज़ नहीं बताने जा रहे हैं, फार्मिंग लेवल की चीज़ बताने जा रहे हैं संक्षेप में। आपका इतना वीडियो लंबा होगा ना कि सब व्यूअर स्किप करके भाग जाएंगे। <laughs>
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो ठंड के मौसम में दक्षिण से धूप आएगा और गर्मी के मौसम में उत्तर से धूप आएगा।
जी जी
तो जब डायरेक्शन लंबाई रहेगा पूर्वी पश्चिम, तो आपको एक लंबा स्पेस मिल जाएगा दक्षिण साइड से खिड़की खोलने के लिए,
जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
मिलेगा ना। जब लंबाइया होगा उतना लंबाइया, तो दक्षिण साइड पूरा खिड़की खोलने के लिए जगह मिलेगा ना मिलेगा।
जी।
तो खोल दीजिए खिड़की दक्षिण साइड ताकि धूप ज़्यादा से ज़्यादा आए और अमोनिया गैस को तोड़ दे, हल्का सा भी हवा का झोंका है अमोनिया निकल जाए और नमी भी धूप के कारण सूख जाए।
जी। जी।
तो डायरेक्शन का महत्व आप समझ रहे होंगे।
जी बिल्कुल। एक छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत सारे लोग होते हैं जिनका जो जमीन होता है उसका लंबाई ही ऐसा होता है कि उत्तर दक्षिण नहीं बना सकते हैं, तो वो उसमें फार्म मतलब दक्षिण उत्तर के तरफ बनाएं या फिर दूसरा जमीन ले?
नहीं, आपका क्वेश्चन बहुत ही अच्छा रहा।
जी।
जैसा कि हम बता तो रहे हैं, लेकिन सिचुएशन सबके पास एक समान नहीं होता है।
जी। जी बिल्कुल।
हो सकता है किसी का ज़मीन ऐसा रहे कि वो चाह कर भी पूर्व पश्चिम लंबाई नहीं कर पा रहा है, चाह कर भी।
जी। जी।
और दूसरा जगह ज़मीन लेने जाएंगे तो हो सकता है कि उनको पसंद ना पड़े या पड़े। तो वहाँ विकल्प में ये आता है, जैसे कि अमोनिया मेन है, अमोनिया आपका जहरीला है, ठीक।
जी।
बकरी को तो धूप लग जाएगा, बाहर में भी आंगन में जाएगा धूप लग जाएगा शरीर पर। मेन उद्देश्य है अमोनिया से बचाना। उसके लिए सबसे सस्ता उपाय हम लोग क्या करते हैं, चौकी समझते हैं, चौकी तखत।
जी बिल्कुल।
हाँ, तो गांव देहात हमारे साइड में पंद्रह सौ अठारह सौ में चौकी मिल जाता है। हालांकि मचान बनाने में कॉस्टिंग ज़्यादा पड़ता है, तो शुरुआती में हम बोलते हैं खर्च कम से कम कीजिए। चौकी यदि हम ले लेते हैं,
जी बिल्कुल, घर में जो एक्स्ट्रा चौकी होगा रखते हैं,
हाँ, या जब bakri palan करने जा रहे हैं तो कुछ पूंजी लगा, लग, लग, लगाना पड़ेगा ना, तो चौकी बिछा दीजिए और दोनों पटरा के बीच थोड़ा सा गैपिंग कर दीजिए।
कुछ ही लगाएंगे। जी बिल्कुल।
बकरी का स्वभाव होता है हमेशा ऊंचा स्थान पर बैठने का। बकरी जब आकर बैठेगी तो चौकी पर ही बैठेगी।
जी।
बकरी पेशाब करेगी, पेशाब फाफड़ से जो गैपिंग है चल जाएगा नीचे, चल जाएगा ना, तो बकरी नमी से दूर हो गई।
जी। जी बिल्कुल।
दूसरा चीज़ हम आपको ये बताए थे कि अमोनिया गैस का वजन होता है भारी तो और जहरीला भी है, तो बकरी ऊपर गैस नीचे, नीचे है ना,
हाँ हाँ। नी, नीचे। ऊंचाई उसको मिल गया ऊपर आ गया।
हाँ, तो अमोनिया के प्रभाव से दूर रह गई कि नहीं रह गई, हो गया ना।
दोनों का समाधान।
तो आप चाहें तो इस टेक्निक का भी इस्तेमाल करके अपने बकरी को नमी और अमोनिया से बचा सकते हैं। हो गया कि नहीं हो गया? हर एक चीज़ का ऑप्शन है, बशर्ते कि आपको जानकारी उस चीज़ का रहे तब, समझ गए।
जी।
तो ऐसे करके आप बचा सकते हैं।
जी।
तो अमोनिया फ्री ऐसे हो गया, लेकिन हो सकता है किसी के पास ज़मीन है उस डायरेक्शन बना के पूर्व पश्चिम तो बनावे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी। बिल्कुल सबसे बेहतरीन है।
हाँ, न रहे तब इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं और अमोनिया को, अमोनिया के प्रभाव से बकरी को वो बचा सकते हैं।
बचा।
तो ये हो गया आपका डायरेक्शन का महत्व।
डायरेक्शन की बात।
अब खिड़की के बात आ गया, तो खिड़की आप देखें लिए कि हम प्रेफर किए दक्षिण साइड से खोलिए, हाँ उस साइड से खोलिए।
दक्षिण के साइड में।
लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ और बोलना चाहते हैं जो अधिकांश हमारे किसान बंधु नहीं करते हैं या जो लोग और लोग वीडियो में बताते हैं लोग ऐसा नहीं बताए हैं, ये मेरा यूनिक चीज़ है। अच्छा लगा तो बहुत अच्छी बात, कमेंट में बताइएगा कैसा लग रहा है। ज़मीन से एक फीट के हाइट पर जो आपका दीवार है उसमें छोटा छोटा भुरकी, भुरकी हमारा देहाती मगही शब्द है, उसको क्या बोलेंगे, होल, अंग्रेजी में होल बोलेंगे, छोटा छोटा छोड़ दीजिए।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
ये हम ऐसा क्यों सलाह देते हैं? हाँ, और छोड़ी तो वहाँ पर जाली लगा दीजिए ताकि बाहर से सांप बिछा ना आए।
सांप वगैरह ना।
अमोनिया तो नीचे रहेगा है ना, हो सकता है कि एकदम हवा हल्का हल्का चल रहा है और खिड़की का हाइट हम लोग बोलते हैं तीन साढ़े तीन फीट से ऊंचा देने के लिए, तो हवा ऊपर ऊपर आएगा ऊपर ऊपर निकल जाएगा, अमोनिया रह जाएगा नीचे रह जाएगा ना।
जी। बिल्कुल।
तो क्यों नहीं छोटा छोटा भुरकी दे दिया जाए ताकि झुर झुर, अब मक्खी सब तो निकल जा रहा है, चलिए ठीक है, हवा हल्का हल्का नीचे से आते रहे और हल्का हल्का निकलते रहे।
जाते रहे। तो काफ़ी कम लोग ध्यान देते हैं।
देखिए ये सब अनुभव की बात है, ये सब अनुभव की बात है।
जी।
यदि आपको ये वाला टेक्निक अच्छा लग रहा है तो बहुत अच्छी बात, या आप अपना नया विचार देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
बिल्कुल, जिन किसान भाइयों का सवाल हो, हो सकता है कि आपकी कुछ सवाल हम नहीं पूछ पा रहे हो, कमेंट में जरूर वो सवाल लिखिए, अगले सेशन में हम आपके सवालों को शामिल करेंगे।
हाँ, आखिर सब प्रश्न तो आप ही लोग के माध्यम से आता है।
बिल्कुल, आप लोग सवाल कीजिएगा तभी तो आपका सवाल पूछा जाएगा।
हाँ, होता है ऐसा, कभी कभी ऐसा भी होता है कि वीडियो बन रहा है और कुछ बोलना हम ही भूल गए, <laughs> ऐसा भी तो होता है।
जी। जी। जी बिल्कुल। आप कमेंट कीजिएगा तभी तो सवाल का जवाब आपको मिलेगा।
हाँ, ऐसा होता है, कभी कभी बोलना मिस हो जाता है या आप नहीं पूछ पाए तो हमको भी ध्यान नहीं रहता, ऐसा होता है।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो ऐसा खिड़की कीजिएगा तो आपका बकरी को फ्रेश हवा मिलते रहेगा।
जी।
ठंड का मौसम आया और जो छोटा छोटा गैपिंग हम बोले थे उसमें आया तो पुआल डाल दीजिए या मिट्टी लेबार के, लेबार तो लोग समझेंगे मिट्टी भर दीजिए, तो वो जाड़ा में कंट्रोल कर लीजिएगा, उससे होगा कि ना हो। तो खिड़की आप इस, इस तरह से कीजिए।
तो खिड़की भी हो गया, लंबाई भी हो गया, आपका स्पेस भी हो गया। अब बात करते हैं फर्श कैसा होना चाहिए। तो फर्श ऐसा होना चाहिए कि पेशाब तुरंत का तुरंत सूख जाए।
अच्छा।
उसके लिए हम बलुई मिट्टी पसंद करते हैं या ईंट भट्टे का जो राख होता है वो पसंद करते हैं।
उजला वाला जो बालू वाला मिट्टी होता है।
उजला गंगा बालू नहीं, एक अलग टाइप का मिट्टी, बलुई मिट्टी होता है, उजला नहीं होता है, ठीक है।
जी।
नहीं तो ईंट भट्टे का राख कर लीजिए।
जी।
यदि आपका बजट कुछ अच्छा है तो चौकी बिछा दीजिए, जिसको हम लोग तख्त बोलते हैं, तो कम खर्च में।
अच्छा। हाँ।
नहीं तो मचान बनाने के यूट्यूब के चक्कर में बहुत से लोग मचान बनाए होंगे तो शुरुआती तो आपका कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा गिर जाएगा।
बहुत ज़्यादा होगा। अगर चचरी आपके पास कोई पुराना है, जैसे घर उर लोग बनवाते हैं तो जो अथी के लिए जाता है उस तरह का चचरी।
हाँ, हालांकि देखिए पटरा यूज कीजिए या चौकी यूज कीजिए, बांस का चचरी को हम पसंद नहीं करते हैं, इसलिए कि हमारा अपना जो अनुभव रहा है, बनाते समय तो बांस कितना सटा के से बनाइएगा ना तो उसमें गैपिंग हो ही जाता है।
अच्छा, बांस का उतना बेहतर ना है। जी। में गैपिंग ऊपर नीचे हो जाए, ऊपर नीचे, हाँ हाँ।
और जब बकरी का पैर से फंसता है तो अक्सर पैर या तो कट जाया करता है या कभी कभी टूट भी जाया करता है, तो उसको हम पसंद न करते हैं।
जी। अच्छा अच्छा अच्छा। लकड़ी का तख्ता रख सकते हैं।
हाँ वो अच्छा है, नहीं तो चौकी वाला जो हम चौकी बोल रहे हैं तो वो यूज कीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहा है।
जी।
बाकी डिसीजन लेना आपका काम, ठीक है, हमारा काम बोलना, जो मेरा अपना अनुभव। बाकी तो फर्श इस टाइप से बनाइए तो ऐसा रहेगा।
जी।
अब आइए छत की बात करते हैं।
जी।
छत का मेन उद्देश्य क्या है? गर्मी में गर्म को रोकना, धूप से भी गर्मी होता है ना, तो जो, और ठंडा में ठंडा को रोकना, और बारिश में बारिश को रोकना।
जी जी बिल्कुल। जी। हम्म,
तो जैसा कि अभी आप जहाँ बैठे हुए हैं, यहाँ देख रहे हैं कि ये लगाए हुए हैं टीना वाला, करकट रंगीन वाला, ठीक, तो ठीक है ये लगा लिए हैं क्योंकि इनके पास परिस्थिति ऐसा है कि बकरी गर्मी में बच जाती है इनके यहाँ, क्योंकि इनके फार्म में चारों तरफ पेड़ है, क्लिप चला दीजिएगा, बीच में ये पेड़ है, बकरियाँ जब गर्मी यहाँ लगता है तो जाकर बाहर बैठ जाती है, इसलिए ये वाला अच्छा नहीं है क्योंकि गर्मी को नहीं रोक पाता है।
जी। जी बिल्कुल। हाँ, ऊंचाई भी काफ़ी है, लगभग ग्यारह फीट दस फीट होगा। जी। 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 अच्छा है टीना वाला।
हाँ, आप ही गर्मी कभी टीना वाला सेट में आप खुद बैठ के दिखाइए तो गर्मी नहीं बैठ, नहीं बैठ पाइएगा।
जी बिल्कुल।
खुद इनका बकरी चूँकि यहाँ हम रेगुलर आते रहते हैं तो उधर पेड़ है, सब पेड़ की छाया जाकर बैठती है।
जी। अच्छा।
तो छत जब बनाना हो तो ऐसा चीज़ यूज कीजिए कि गर्मी को रोक ले। जो गर्मी को रोकेगा वो ठंडा को भी रोक लेगा, रुकेगा ना।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
तो हम ज़्यादा पसंद करते हैं फूस वाला, या दूसरा विकल्प भी है, तो फूस करेंगे बीच में एक मूंज आता है झलासी, वो भी यूज कर लेते हैं, क्योंकि पुआल जब लगाइएगा ना उसमें चूहा लग जाता है, जहाँ चूहा लगता है वहाँ सांप भी लगता है।
जी। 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 अच्छा अच्छा।
लेकिन एक जो मूंज घास आता है वो लगाने पर उसमें चूहा नहीं घुस सकता, और गलती से सांप घुस गया तो तो उनके खत्मे का हानि हो जाएगा, काट देता, छील गया।
जी। जी। अच्छा
हाँ, तो ऐसा कीजिए। हाँ, आपको डर लग, लग रहा है कि आग लगने का डर लग रहा है, उसके ऊपर से बालू मिट्टी गोबर मिला के लबार दीजिए और उसके ऊपर से करकट डाल दीजिए या एस्बेस्टस डाल दीजिए।
जी। जी।
एक ऑप्शन ये हो सकता है, अब तो आग नहीं ना लगेगा।
ना।
या दूसरा ऑप्शन ये भी हो सकता है कि आप सीमेंट की जो चादर आती है जिस पे एस्बेस्टस बोलते हैं उसका छत बनाइए और उसके ऊपर से पुआल डाल दीजिए, गर्मी भी रोक लेगा, ठंडा भी रोक लेगा।
अच्छा हाँ। हम्म,
तो इस तरह से आप छत बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। छत की ऊंचाई एवरेज रखिए दस फीट, क्योंकि खिड़की भी खुलना है ना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा धूप आ जाए।
जी।
और चौड़ाई एवरेज अठारह से बीस फीट रखिए, क्योंकि ज़्यादा चौड़ाई कर दीजिएगा तो फिर से धूपा उस कोना तक नहीं पहुंच पाएगा।
जी। हाँ, चौड़ाई।
तो ये, ये सब बेसिक बात को आप ध्यान में रखकर घर बनाइए तो जो खराब घर का जो असर आता है बकरियों पर, खराब असर, उस, उस असर को आप मिनिमाइज कर सकते हैं या ख़त्म कर सकते हैं और bakri palan में आप अपने बकरियों से अच्छा ग्रोथ पाकर अच्छा मुनाफा पा सकते हैं। और कैसा लगा इसको बताइएगा, और कुछ क्वेश्चन छूट गया होगा उसको भी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि फिर कभी मुलाकात हो तो आपको जागरूक किया जा सके। मेरा मेन उद्देश्य जागरूक करना है। यूट्यूब तो हो गया फ्री वाला चीज़, हमारा पेड कोर्सेज भी चलता है, नंबर दिए रहेंगे, जो पेड कोर्सेज में आना चाहेंगे वहाँ आ सकते हैं।
जी बिल्कुल किसान भाइयों, आपका अगर कोई सवाल छूट गया तो कमेंट में करें, आपके अगले सवाल मतलब सवाल को अगले सेशन में शामिल करेंगे। दोस्तों अगर सुधीर सर से जानना चाहते हैं कि बकरियों को क्या खिलाएं, पिछले सेशन में हमने सुधीर सर से बातचीत की थी कि बकरियों को क्या खिलाएं, तो इसके लिए लेफ्ट वाले वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो bakri palan का खजाना देखने के लिए राइट वाला प्लेलिस्ट पर क्लिक करें। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।